Hi guys, welcome back to our channel. तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बातें करेंगे oneplus nord 3 के बारे में। हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना है, आज इस वाली वीडियो के अंदर हम बातें करने वाले हैं oneplus nord 3 के बारे में। सो मैंने पहले ही बता के रखा है कि oneplus nord 3 के बारे में जो भी लीक्स, रूमर, स्पेसिफिकेशन वगैरह निकल के आ रहा है ना, बिल्कुल फेक है। लेकिन फिर भी यहाँ पे IMEI certification database के अंदर एक मॉडल नंबर OnePlus की तरफ से स्पॉट किया गया है, जो कि OnePlus का अपकमिंग स्मार्टफोन हो सकता है NE2213 करके। और ये जो स्मार्टफोन है ना, इसको रिलेट किया जा रहा है oneplus nord 3 के साथ, क्योंकि यहाँ पे NE mention किया गया है। अब ये कितना ज़्यादा सच है इसके बारे में तो पता नहीं है, लेकिन आज इस वाली वीडियो के अंदर हम बातें करेंगे अगर oneplus nord 3 launch होता है तो कब तक लॉन्च हो सकता है और एक्सपेक्टेड स्पेसिफिकेशन, फीचर जो वगैरह मिलेगा, क्या कुछ हो सकता है, मेरा एक्सपेक्टेशन क्या रहेगा, oneplus nord 3 के अंदर क्या कुछ मिलेगा, प्राइस कितना होगा, सब कुछ इस वीडियो के अंदर आप लोगों को बताऊंगा। सो अगर अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से फटाफट से Subscribe कर लेना, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल पाए। और एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा, एज ऑलवेज लाइक भी कर लेना एक। So let's get into this video. So यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले तो OnePlus की दो स्मार्टफोन जो है ना स्पॉट किया गया था BIS certification website के अंदर, इसी के साथ IMEI database के अंदर। इसमें से जो सबसे पहला मॉडल नंबर है ना NE2210 और इसमें से जो दूसरा मॉडल नंबर है NE2213 करके, जो कि हाल ही में स्पॉट किया गया है। गाइस मुझे जहाँ तक लग रहा है ना, आप सभी को पता है कि OnePlus 10 series बहुत जल्द लॉन्च होगा। एंड यहाँ पे जो OnePlus 10 series के अंदर स्टैंडर्ड वेरिएंट होगा NE2210 करके OnePlus 10 हो सकता है। एंड गाइस इसमें से जो प्रो वेरिएंट होगा ना NE2213, ये हो सकता है OnePlus 10 Pro। मुझे नहीं लग रहा है कि oneplus nord series के अंदर जो Nord 3 smartphone होने वाला है ना, ये इतना जल्दी लॉन्च हो सकता है, क्योंकि हाल ही में जो है oneplus nord 2 को लॉन्च किया गया है और इसका अभी तक ठीक से अपडेट भी नहीं मिला है। By the way oneplus Nord 2 का एक नया अपडेट भी रोल आउट हो चुका है, जो कि आप लोगों को बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा। और इस वाली अपडेट के अंदर ना oneplus nord 2 का कैमरा काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस होने वाला है। बाकी चलिए दोस्तों बातें करते हैं oneplus nord 3 की। oneplus nord 3 के बारे में बताने से पहले गाइस एक चीज़ बताना चाहूँगा, oneplus nord 3 के बारे में कुछ भी बताना ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि oneplus nord 3 के बारे में अभी तक कुछ भी ऐसा ठोस इन्फॉर्मेशन नहीं मिला है कंपनी की तरफ से और कुछ भी ऐसा लीक्स और रूमर्स ठोस नहीं मिला है अभी तक। oneplus nord 3 के लिए डेफिनेटली हम लोगों को नेक्स्ट ईयर तक वेट करना हो सकता है। गाइस अगर एक्सपेक्टेड फीचर स्पेसिफिकेशन के बारे में बातें करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे डिस्प्ले से स्टार्ट करते हैं। तो फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले के साथ ही आप लोगों को अब की बार भी मिल सकता है oneplus nord 3 के अंदर 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट। बाकी यहाँ पे अगर प्रोसेसर के बारे में बातें करेंगे तो दोस्तों मुझे जहाँ तक लगता है डायमेंसिटी का अगर चिपसेट देखने को मिलेगा oneplus nord 3 के अंदर तो MediaTek के तरफ से 1300 चिपसेट आप लोगों को मिल सकता है, जो कि एक 5G chipset है और काफ़ी पावरफुल चिपसेट है। साथ ही साथ यहाँ पे 67 वाट का फास्ट चार्जिंग या तो फिर इससे भी ज़्यादा देखने को मिल सकता है, ये डिपेंड करता है। और गाइस इसी के साथ कैमरा के बारे में बातें करेंगे तो हाँ, हो सकता है इसके अंदर भी हम लोगों को 108 मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप देखने को मिल जाए। तो दोस्तों यही कुछ था oneplus nord 3 के बारे में, OnePlus 10 के बारे में एंड OnePlus 10 Pro के बारे में। बाकी आप लोगों को अगर इस वाली वीडियो के अंदर कुछ भी ऐसा इन्फॉर्मेशन मिला तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताना और साथ ही साथ यहाँ पे लाइक और Subscribe ज़रूर से कर देना। सो आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे मिलता हूँ किसी नेक्स्ट और एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.